New Oxford Modern English Book, Class 8th, Chapter number 2, The Adventure of Dying Detective, Complete Explanation in Hindi. The Adventure of Dying Detective. ये जो स्टोरी है इसमें शेरलॉक होम्स जो एक बहुत जाने माने डिटेक्टिव हैं, उन्होंने वो मरने वाले हैं ऐसा बता के उन्होंने अपने बहुत अच्छे केस को सॉल्व किया। उसको पूरा कंप्लीट बहुत अच्छे वे से इस चैप्टर में दिया हुआ है। Sherlock Holmes landlady came to my house. She looked worried and explained, Holmes is dying, Doctor Watson. Sherlock Holmes की मकान मालकिन, लैंडलेडी यानी वो जिस किराए के घर में रहते थे उनकी जो मकान मालकिन है वो वो किसके घर गई? डॉक्टर वॉटसन के घर। और वो काफ़ी वरिड थी, काफ़ी परेशान थी और उन्होंने अपनी परेशानी की वजह बताई कि जो मिस्टर होम्स हैं वो मर रहे हैं। This morning I could stand no more of it. आज सुबह को मैंने उनको बोला कि अब मैं और नहीं रुक सकती। I said, with your leave or without it, Mister Holmes, I am going for a doctor this very hour. आप मुझे परमिशन यहाँ पे आज सुबह को जो उनकी लैंड लैंड लेडी है वो मिस्टर होम्स के पास गई और उनको बोली, तुम मुझे परमिशन दो या ना दो, मैं जा रही हूँ डॉक्टर के पास। He replied, let it be Watson then hurry sir, और you may not see him alive. तो इस पे मिस्टर होम्स ने अपनी लैंड लेडी को कहा कि जो डॉक्टर आप लेने जा रही हैं वो डॉक्टर वॉटसन को ले आओ। चलिए डॉक्टर वॉटसन जल्दी चलिए, ऐसा ना हो कि देर हो जाए और आप मिस्टर होम्स को ज़िंदा देख ही ना पाएँ। I was horrified for I had heard nothing of his illness. मैं बहुत हैरान और परेशान हो गया डॉक्टर वॉटसन, क्योंकि उन्होंने कुछ भी शर्लॉक होम्स की बीमारी के बारे में सुना नहीं था। As we drove back I asked for the detail. जब हम उनके घर की तरफ चल पड़े तो मैंने उनकी लैंड लेडी से सब कुछ अच्छे से डिटेल में पूछा। He has been working at a case in an alley near the river and he says he caught this illness from the dock workers. उन्होंने कहा कि मैं एक केस में काम, उनके मकान मालकिन ने डॉक्टर वॉटसन को बताया कि मिस्टर होम्स जो हैं वो एक केस पे काम कर रहे थे जो कि एले में है, एक नदी के किनारे, और वहीं उनको ये बीमारी वहाँ के जो डॉक वर्कर्स हैं, नदी के पास जो वर्कर्स काम करते हैं, उन्हीं से मुझे ये बीमारी मिली है।
He did indeed look terrible. पर असल में तो बहुत ही अजीब, बहुत ही घबराहट हो रही है उनको देख के, उनकी स्थिति देखने लायक नहीं है। His gaunt wasted face staring it at me from the bed sent chill to my heart. Gaunt का मतलब होता है lean and looking unwell due to age, suffering और हंगर। उनका जो चेहरा है वो एकदम पतला, कमज़ोर, बीमार चेहरा, देखने पे, उसको स्टेयर करने पे मुझे मेरे दिल में एकदम घबराहट उठ रही है, मेरा दिल बैठा जा रहा है। चिल टू my heart यानी the thin hands twitch incessantly, incentively, constantly without stopping. उनके जो हाथ हैं वो ऐसे हिल रहे हैं, ट्विच हो रहे हैं बिना रुके, बिल्कुल continuously. His voice was croaking and spasmodic. उनकी जो आवाज़ है वो बार बार टूट रही है, जैसे किसी बीमार मरते हुए आदमी की आवाज़ टूटती है वैसे। और स्पाज्मोडिक है यानी एक दर्द है उनके अंदर, दर्द में कराह रहे हैं वो, स्पाज्मोडिक वॉइस है उनकी। There was a hectic flush upon either cheek. उनके चेहरे पे ऐसे रेडिश फ्लश हो गया है। And dark crust clung to his lips. और उसके जो लिप्स हैं वो भी काले पड़ गए हैं, उसमें क्रैक से दिखाई दे रहे हैं, एकदम सूखे से लिप्स दिखाई दे रहे हैं जैसे किसी बीमार आदमी के रहते हैं। He lay listlessly as I entered the room. वो ऐसे पड़े थे बिस्तरे पे जैसे कि बेजान शरीर हो। लिस्टलेसली यानी एकदम बेजान से शरीर में, लैकिंग एंथुजियाज्म एंड एनर्जी जिसमें नहीं रहती है, वैसे वो बिस्तरे पे लेटे पड़े थे। But the sight of me brought a gleam of recognition to his eyes. पर डॉक्टर वॉटसन को जैसे ही होम्स ने देखा, उनको देखते बराबर उनकी आंखों में ग्लीम यानी चमक आने लगी कि वो मुझे पहचान रहे हैं। My dear fellow, I cried approaching him. Doctor Watson ने कहा, अरे मेरे दोस्त, क्या है ये हाल? एकदम उसके पास ऐसे बोलते हुए जाने लगे। Stand back, stand right back, दूर खड़े रहो, मेरे पास मत आओ। सेड ही, ऐसा मिस्टर होम्स ने कहा। I know what is the matter with me, मैं जानता हूँ मुझे क्या हुआ है। It is a disease from Sumatra, ये जो बीमारी है मुझे सुमात्रा से लगी है। One thing only I only is certain, it is infallibly deadly and it is horribly contagious. इस बीमारी के बारे में एक तो चीज़ एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर है कि एक डेडली डिजीज़ है, ये इंसान को मार देती है और हॉरिबली कॉन्टेजियस है, यानी ये बीमारी एक इंसान से दूसरे इंसान के पास बहुत जल्दी फैलती है।
Holmes, said I, you are not yourself. Holmes, तुम होम्स नहीं हो, तुम्हारी हालत ख़राब है। A sick man is but a child. एक बीमार आदमी बच्चे जैसा हो जाता है। And so I will examine your symptoms and treat you for them. मुझे तुम्हारे सिम्टम्स को चेक करने दो और मैं तुमको ट्रीट करूँगा, तुमको तुम्हारा इलाज करूँगा। He mentioned me away. He motioned me away. उन्होंने मुझे अपने आप से दूर भगाया। कीप your distance, मेरे से दूर रहो। What do you know of the Tapanuli fever and what do you know of the black Formosa corruption? क्या तुम इन चीज़ों के बारे में जानते हो, टेपोनिली फीवर और ब्लैक फॉर्मोसा करप्शन के बारे में? ये जो टेपोनिली फीवर है, that is a fictional disease जो कि कोनॉन डॉयल ने सिर्फ क्रिएट की थी, वो एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं करती। वैसे ही ब्लैक फॉर्मोसा करप्शन भी एक टाइप का फिक्शनल समथिंग है, फिक्शनल डिजीज़ है, फिक्शनल है, जो कि एक्चुअली अ फिक्शनल डिजीज़ है जो कि कोनन डॉयल ने खुद अपने आप से, ये जो हमारे राइटर हैं उन्होंने इसको इन्वेंट किया था। That means this disease actually won't happen, ऐसा कोई डिजीज़ नहीं है। I have never heard of either, but I happen to know Doctor Anstey, the greatest living authority up upon tropical diseases. मैंने तो ऐसा कुछ नहीं सुना है, डॉक्टर वॉटसन ने कहा, लेकिन हाँ मैं एक डॉक्टर एंस्ट्री को जानता हूँ जो कि ट्रॉपिकल डिजीजेस के जानकार हैं। I am going this instant to fetch him. I turn resolutely to the door. मैं उन्हें अभी के अभी जाके लेके आता हूँ। ऐसा एकदम डिटर्मिन्ड होके मैं दरवाजे की तरफ गया डॉक्टर एंस्ट्री को लेने के लिए। ये जो यहाँ फोटो दिखाया गया है इसमें डॉक्टर वॉटसन और मिस्टर होम्स जो हैं वो बिस्तरे पे लेटे हुए हैं। Never have I had such a shock in an instant with a tiger spring. The dying man had locked the door. मेरे को कभी ऐसा शौक नहीं हुआ है कि मैंने कभी ऐसे बीमार आदमी को, अ, एक ही इंस्टेंट पे बिस्तरे से उठ के जोर से जंप लगाते हुए टाइगर के जैसे दौड़ते हुए दरवाजे को किसी ने लॉक किया हो। The next moment he had staggered back to his bed. और अगले ही पल मिस्टर होम्स ने दरवाजे को लॉक करके जाके बिस्तरे पे पसर गए जैसे कि वो बहुत ज़्यादा बीमार हैं। You won't take the key from me by force Watson. तुम मेरे से चाबी नहीं ले सकते mister Watson. I have got you my friend. मैं अब ये मेरे पास है फ्रेंड, मुझे, मैंने तुम्हें बुलाया है। देखो इस वक्त चार बजे हैं। At six we resume our conversation. छः होने के बाद हम बाकी बात करेंगे। I had stood for some minutes looking at the silent figure in the bed. मैं कुछ देर वहीं खड़ा रहा और जो साइलेंट फिगर मिस्टर होम्स सोए हुए हैं बिस्तरे पे, उनको मैं कुछ देर देखा। He appeared to be asleep. ऐसे महसूस हो रहा था कि वो सो चुके हैं।
Unable to settle down, I had walked slowly to the mantelpiece. मेरे को वहाँ बैठा नहीं जा रहा था, अच्छा नहीं लग रहा था, मैं नहीं बैठ पाया और वहीं पे धीरे धीरे वॉक करके जहाँ पे जो गर्मी देने के लिए जो फायर प्लेस होती है जिसको मेंटल पीस बोलते हैं, उस तक के धीरे धीरे गया। On it was a small black and white ivory box with a sliding lid. और उसके ऊपर एक ब्लैक एंड वाइट कलर का आइवरी बॉक्स पड़ा था और उसके ऊपर एक लिड लगी थी जो कि स्लाइडिंग थी। I had stretched out my hand to examine it more closely. मैंने अपना हाथ बढ़ाया ही था उसको देखने के लिए कि वो क्या है। Put it down Watson this instantly I say. उसी वक्त ही जो मिस्टर होम्स है उन्होंने बोला कि रख दो वॉटसन, उसी मोमेंट पे he his head sank back upon the pillow and he gave a deep sigh of relief as I replaced the box upon the mantelpiece. उसने अपना सर पिलो में वापस घुसा दिया और उसने एक शांति की सांस ली क्योंकि मैंने उसके बोलने पे उस बॉक्स को वापस वहीं मेंटल पीस पे रख दिया। Sit down man and let me have my rest. Man, वो मिस्टर होम्स ने वॉटसन को बोला बैठ जाओ और मुझे भी कुछ देर आराम करने दो। At six he shuddered and again made a sound between a cough and a sob. छः बजे अचानक ही वो फिर उठ गया और जैसे बीमार आदमी खांसते हुए रुकते हुए आवाज़ करता है वैसे उसने आवाज़ किया। Then he began to talk with the same feverish animation as before. और फिर वो वैसे ही जैसे फीवरिश आदमी बात करता है वैसे बात करने लगा। You will now light the gas Watson. अपनी लाइट वहाँ पे जो मोमबत्ती रखी है उसकी उसको जला लो, रोशनी कर दो रूम में। But you will be very careful that not for one instant shall it be more than half on. पर थोड़ा ध्यान रखना वो जो लाइट है वो बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, हाफ से ज़्यादा वो लाइट अप नहीं होनी चाहिए। Now place some letters and papers upon this table within my reach. और फिर उसने बोला मिस्टर होम्स ने वॉटसन को कि कुछ लेटर्स और पेपर्स इस टेबल पे रख दो जो मेरी पहुंच के अंदर हों। Thank you. Now kindly you use those sugar tongs to move that small ivory box to this table. अब उन्होंने मिस्टर होम्स ने आगे डायरेक्शन देते हुए डॉक्टर वॉटसन को बोला कि सर जो शुगर टोंग है यानी एक चम्मच जैसा है उसको यूज़ करके इस आइवरी बॉक्स को मेरे तक लाओ या इस टेबल तक के लाओ। Place it here among the papers, और पेपर्स के बीच उसे रख दो। गुड, अच्छा, very good. You can now go and fetch Mister Culverton Smith of thirteen Lower Burke Street. और अभी के अभी तुम जाओ और मैं जो एड्रेस बता रहा हूँ वहाँ पे मिस्टर कल्वर्टन स्मिथ रहते हैं, उन्हें जाके अभी के अभी यहाँ ले आओ। I never heard the name, said I. मैंने तो ऐसे किसी डॉक्टर का नाम सुना नहीं है। It may surprise you to know that the man upon the earth who know most about this disease is not a medical man, man but a planter.
मैं मिस्टर होम्स ने इस पर डॉक्टर वॉटसन को कहा कि तुमको बहुत हैरानी होगी ये बात जान के कि इस अर्थ पे कोई इस बीमारी को जो बहुत अच्छे से ट्रीट कर सकता है वो कोई मेडिकल वाला आदमी नहीं है, कोई डॉक्टर नहीं है, पर वो एक प्लांटर है। Mister Culverton Smith is a well known resident of Sumatra now visiting London. Mister Culverton Smith जो हैं एक बहुत बड़े इंसान हैं, बहुत अच्छे नोन इंसान हैं सुमात्रा के, जो अभी लंदन आए हुए हैं। If you could persuade him to come here and give us the benefit of his unique experience of this disease, the investigation of which has been his dearest hobby. I cannot doubt that he could help him me. अब इस पे मिस्टर होम्स ने बोला वॉटसन को, if you could persuade him, अगर तुम उन्हें मजबूर करोगे यहाँ आने के लिए या किसी भी तरह लेके आओगे, एंड अगर आप लेके आ जाते हो तो हमको उनका unique experience of this disease, यानी इस बीमारी को ट्रीटमेंट करने का उनको बहुत अच्छा तजुर्बा है, उसके इन्वेस्टिगेशन को का हम फ़ायदा ले सकते हैं। उनकी ये हॉबी है कि इस बीमारी को उन्होंने बहुतों को ट्रीट किया है या बहुत अच्छा इन्वेस्टिगेशन करते हैं, वो हमें हेल्प ज़रूर करेंगे। मुझे उनके इन्वेस्टिगेशन पे कोई डाउट नहीं है कि वो हमारी मदद करेंगे। This is no good feeling between us, there is no good feeling between us. लेकिन उनके और मेरे रिश्ते अच्छे नहीं हैं, वो मुझे पसंद नहीं करते। His nephew Watson died horribly, उसका भतीजा वॉटसन को बता रहे हैं, डाइड हॉरिबली यानी उनके नेफ्यू की डेथ हो गई बहुत ही बुरे तरीके से। He has a grudge against me, और जो मिस्टर कल्वर्टन है उनको मेरे अगेंस्ट ग्रज है, यानी एक परसिस्टेंट बैड फीलिंग है इसकी कई वजहों से। You will soften him Watson, मैं जानता हूँ डॉक्टर वॉटसन तुम उनको समझा दोगे, उनका जो ग्रज है, उनके जो अंदर बैड टेम्पर्ड है, जो गुस्सा है, उसे कम कर दोगे। Beg him, get him and here by any means, जाओ उनके पैर पड़ो, कैसे भी करके रिक्वेस्ट करो और मेरे पास ले आओ। He can save me only he, वही मुझे बचा सकते हैं, सिर्फ वही। I will bring him in a cab if I have to carry him down to it, मैं उसे कैब में अपने साथ लेके आऊँगा अगर मुझे उन्हें कैरी भी करना पड़ा अपने साथ तो। You will do nothing of the sort, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे। You will persuade him to come, उनको तुम मजबूर करोगे कि वो मेरे पास आए। And you and then you will return in front of him, ऐसा बस उनको समझा के तुम वहाँ से वापस चले आओगे। Make any excuse so not to come with him, कोई भी बहाना करो पर उनके साथ मत आओ।
Don't forget Watson, you won't fail me. याद रखना वॉटसन, तुमने मुझे कभी निराश नहीं किया है। You never did fail me, तुमने मुझे कभी निराश नहीं किया है। I left him babbling like a foolish child. Doctor Watson बोल रहे हैं कि वो उसको वहीं के वहीं मिस्टर होम्स को छोड़ के, एक बच्चे के जैसे वो गिड़गिड़ा रहा था वैसी हालत में उसे छोड़कर मैं वहाँ से आ गया। Below as I stood whistling for a cab, a man came on me through the fog. नीचे जाके मैं जैसे ही कैब को बुला रहा था, एक आदमी फॉग में से, कोहरे में से निकल के मेरे पास आया। How is Mister Holmes sir, he asked. Mister Holmes कैसे हैं, उन्होंने पूछा। It was an old acquaintance, Inspector Morton of Scotland Yard, in his official cloth. वो आदमी था इंस्पेक्टर मॉर्टन। कहाँ का इंस्पेक्टर था वो? स्कॉटलैंड यार्ड नाम की एक जगह का। उन्होंने कपड़े भी अपने इंस्पेक्टर वाले पहने हुए थे। वो हमारी एक पुरानी जान पहचान वाला आदमी था। एक्विटेंसेस मतलब जिसको हम पहले से ही जानते हैं। He is very ill, I answered. मैंने कहा वो तो बहुत बीमार हैं। He looked at me with a strange expression that seemed almost like a smile. उन्होंने मेरी तरफ देखा एक अजीब से एक्सप्रेशन में, जैसे कि वो मुस्कुरा रहे थे। The cab had driven up, so I thought no more of it and I left him. Cab आगे चल पड़ी, इसलिए मैंने उनकी इस बात पे कुछ नहीं सोचा और मैंने उन्हें छोड़ के आगे चल पड़ा। Lower Burke Street proved to be a line of fine houses. Lower Burke Street एक बहुत अच्छा रास्ता था, बहुत सुंदर घर थे उसके पास। The particular one at which my cabman pulled up had old-fashioned iron railing, a massive folding door and a shining brass work. और जिस पर्टिकुलर घर पे मुझे कैबमैन ने छोड़ा था वो एक पुराना घर था बना हुआ, ओल्ड फैशन का घर था, आयरन रेलिंग्स लगी थी, दरवाज़ा फोल्डिंग डोर था और शाइनिंग ब्रॉस, ब्रॉस एक मेटल है उसका वर्क किया हुआ था। All was in keeping with a solemn butler who went to tell his master of my arrival, my arrival. और उसी वक्त ही वहाँ और कुछ नहीं था, वहाँ पे बस एक आदमी था, एक बटलर आदमी था जो गया अपने मास्टर को बताने के लिए मेरे कि मैं वहाँ आया हूँ। I heard murmuring sound. मुझे एक फुसफुसाने की आवाज़ आई, धीरे धीरे आवाज़ आ रही थी मुझ तक के। He can come in the morning, वो सुबह भी आ सकता है, और he can stay away, या फिर वो नहीं आए। My work must not be hindered, मेरा काम उसकी वजह से डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। I thought of Holmes tossing upon his dead on his bed of sickness and counting the minutes, perhaps until I could bring him help to him. उसी वक्त ही मैंने उसकी बातें सुन के तो शायद वापस चला जाता, पर मुझे अचानक ही होम्स की याद आई जो कि बिस्तरे पे बीमार पड़ा था, आखिरी अपने ज़िंदगी के शायद वक्त गिन रहा था, अगर मैं उसको, कल्वर्टन स्मिथ को उसकी हेल्प करने ना ला पाया तो। His life dependent upon my promptness. मेरी उन मिस्टर होम्स की ज़िंदगी मेरे काम पे ही डिपेंड करती है, मैं कितना प्रॉम्प्टली अपना काम करता हूँ। Before the apologetic butler had delivered his message, I had pushed past him and was in the room. इससे पहले कि बटलर आके माफ़ी मांग के मुझे उनका मैसेज दे, मैंने उसे अपने पास से हटाया और रूम के अंदर घुस गया। What's this? Culverton Smith cried in a high screaming voice. Culverton Smith ने जोर से चिल्ला के बोला, ये क्या है? What is the meaning of this intrusion? क्यों तुम मेरे घर घुस आए हो? Didn't I send you word that I would see you tomorrow morning? मैंने क्या तुम्हारे को जवाब नहीं भेजा कि मैं तुमसे कल सुबह मिलूंगा? I am sorry, said I, but the matter cannot be delayed. मैं रुक, I am sorry, मुझे माफ़ करो, पर मैटर को रोका नहीं जा सकता मिस्टर शेरलॉक होम्स। मैंने सिर्फ इतना ही कहा था। The mention of my friend's name had an extraordinary effect upon the little man. जैसे ही मैंने अपने फ्रेंड का नाम लिया, उनके ऊपर वो जो कल्वर्टन थे वो बहुत लिटिल छोटे से हाइट के आदमी थे, उन पर एक बड़ा सा इफेक्ट आ गया। The look of the anger passed in an instant from his face. जो उसके चेहरे पे गुस्से का जो एक्सप्रेशन था वो अचानक ही गायब हो गया। His features become tense and alert, और उसके चेहरे का जो था वो एकदम टेंस और एकदम अलर्ट फेस दिखाई देने लगा। Have you come from Holmes? He asked. क्या तुम होम्स के यहाँ से आए हो? He is desperately ill, that's why I, I have come. वो बहुत ज़्यादा बीमार हैं, इसीलिए मैं आपके पास आया हूँ। The man motioned me to a chair and turned to resume his own. उन्होंने, उस आदमी ने मेरे पास एक चेयर पास की, मुझे बैठने के लिए बोला। मोशन मी यानी मुझे बैठने के लिए बोला, और खुद अपने आप टर्न होके कुछ अपने आप को ब-, चेहरा बनाने लगे या कुछ अपने एक्सप्रेशंस ठीक करने लगे। As he did so, I caught a glimpse of his face in the mirror over the mantelpiece. वो ये कर रहे हैं, ये मुझे कैसे पता पड़ा कि मुझे मेंटल पीस पे से जो एक मिरर जैसा था मेंटल पीस, उसमें उसके चेहरे की एक झलक दिखाई दी। I could have sworn that it was set in a malicious smile. I would have sworn that it was set in a malicious smile. मैं ये बोल सकता हूँ कि उसकी जो उसने अपने चेहरे को चेंज किया और, अम, एकदम अजीब सी स्माइल थी उस वक्त उसके चेहरे पे, जब पीछे था उसका चेहरा एकदम ख़राब सी स्माइल थी, एक क्रूक स्माइल, तंग करने वाली। Yet I must have been mistaken, for he Turned to me an instant later with the genuine concern upon his features. पर हो सकता है शायद ये मेरी गलती हो, क्योंकि जैसे ही उसने मेरी तरफ टर्न किया उसके चेहरे पे एकदम कंसर्न दिखाई दे रहा था मिस्टर होम्स के बारे में। I only know Holmes through some business dealings which we have had, but I have every respect for him. मैं ज़्यादा तो मिस्टर होम्स को नहीं जानता, मिस्टर कल्वर्टन ने कहा, पर कुछ बिजनेस डीलिंग्स की वजह से मैं उन्हें जानता हूँ, पर मैं उनका बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। It was on account of your social special knowledge that Mister Holmes desired to see you. मैं आपको सिर्फ बताने आया हूँ कि मिस्टर होम्स आपसे मिलना चाहते हैं। He thought that you were the one man in London who could help him because of the knowledge of Eastern disease. उनका ये सो, मिस्टर होम्स का ये सोचना है कि तुम ही एक ऐसे इंसान हो लंदन में जो उनकी मदद कर सकते हो, क्योंकि आपको ईस्टर्न डिजीजेस का अच्छा नॉलेज है। Mister Culverton Smith smiled pleasantly and picked up his cap. I will come with you at once, he said. Mister Culverton ने स्माइल करते हुए स्माइल करते हुए उठे और अपनी टोपी उठाई और बोले, मैं आपके साथ आता हूँ। I remembered Holmes' command. I have another appointment, said I. लेकिन मुझे उसी वक्त होम्स की बात याद आ गई कि मुझे उसके साथ नहीं आना है, तो मैंने उन्हें कहा कि मुझे दूसरा काम है, बस मैं आपको बताने आया था। Very good, I will go alone. अच्छी बात है, मैं अकेले जाता हूँ। You can rely up to me being there within half an hour at most. तुम मुझ पर विश्वास रख सकते हो कि विद इन आधे घंटे में मैं उनके पास पहुंच जाऊंगा। It was with a sinking heart that I re-entered the Holmes bedroom. बहुत डरे हुए दिल से मैं होम्स के घर में बेडरूम में एंटर किया। To my enormous relief, although his appearance was as ghastly as ever, he seemed greatly improved. पर मुझे दिल को एक शांति मिल रही थी ये देख के कि उसका अपीयरेंस तो अभी भी बहुत बुरा था, उसकी हालत ख़राब लग रही थी, लेकिन फिर भी कुछ तो इम्प्रूवमेंट था। He is coming, I told him. मैंने कहा वो आ रहे हैं। Admirable Watson, you can now disappear from the scene. अरे वेरी गुड, बहुत अच्छा वॉटसन, ये होम्स ने कहा, अब इस सीन से तुम गायब हो जाओ, तुम यहाँ से गायब हो जाओ। There is just room behind the head of my bed Watson. मेरे सर के पीछे ही एक रूम है, वहाँ तुम जाके छुप जाओ। My dear Holmes, I protested. क्यों होम्स? मैंने प्रोटेस्ट करके बोला, अपोज करके बोला। I felt there is no alternative Watson. मेरे हिसाब से और उस बात का कोई अल्टरनेटिव नहीं है और कुछ नहीं कर सकते। The room doesn't have any other place of concealment. इस रूम में कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ तुम छुप सको। There are the wheels Watson. Quick man and don't budge whatever happens. और हाँ, एक बात, जल्दी से जाओ वॉटसन, और बीच में तुम बिल्कुल कुछ नहीं बोलना, कुछ भी हो जाए। Just listen with all your ears, हर बात सिर्फ ध्यान से सुनना। Then in an instant his sudden access Then, in an instant, his sudden access of strength departed and he drifted into the low, vague murmuring of a semi-delirious man. इतना उस मिस्टर होम्स ने बहुत मज़े से, बहुत अच्छे से बोला, एंथुजियास्टिकली, लेकिन बाद में अचानक ही उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है और वो धीरे और एकदम मुड़ी तुड़ी मरमरिंग आवाज़ में बात करने लगते हैं। From the hiding place I heard the opening and closing of the bedroom door. जहाँ मैं छुपा हुआ था वहाँ से मैं दरवाजे खुलने और बंद होने की आवाज़ सुन पा रहा था। I could imagine that our visitor was standing by the bedside and looking down at the sufferer. और मैं ये इमेजिन भी कर पा रहा था कि जो विजिटर है, कोई आया है रूम के अंदर और वो, अ, शर्लॉक होम्स के बिस्तरे के पास खड़ा है और वो उसको देख रहा है। At last that strange hush was broken. और फिर अचानक ही वो जो स्ट्रेंज सी शांति छाई हुई थी वो टूटी। Holmes, he cried, can't you hear me? Holmes, उसने बोला और बोला, क्या तुम मुझे सुन सकते हो? Holmes, there was a rustling as if he had shaken the sick man ruffling by the shoulder. फिर से उसने होम्स करके बुलाया और इस तरीके से बुलाया कि जैसे अगर सोया हुआ बीमार आदमी को हम हिला के बोलते हैं तो वो आवाज़ मुझे सुनाई दी। Is that you Mister Smith? Is that you Mister Smith? Holmes whispered. क्या कल्वर्टन स्मिथ हैं आप? होम्स ने बोला। It is very good of you to come, very noble of you, help me, I am very sick. आप तो बहुत अच्छे हैं, आप यहाँ आए, बहुत अच्छे इंसान हैं, प्लीज़ मेरी मदद करो, मैं बहुत बीमार हूँ। Our visitor स्निगर्ड, हमारे जो विजिटर हैं उसने एक ऐसे अजीब व्यवहार किया। Do you know what is the matter with you? क्या तुम जानते हो तुम्हें क्या हुआ है? The same, said Holmes. हाँ वैसा ही हुआ है, सेम जैसा पहले उसके बारे में वो जैसे कुछ जानते हों। Well, I shouldn't be surprised Holmes. Poor Victor was a dead man on the fourth day. हाँ मैं सरप्राइज नहीं हूँ मिस्टर होम्स तुम्हारी इस तबीयत से। जो विक्टर था ना वो भी इसी तरीके से मरा था चौथे दिन पे। It was certainly as you said. हाँ बिल्कुल जैसा तुम बोल रहे हो। Very surprising that he should have contracted an Asiatic disease in the heart of London, a disease too of which I had made such a very special study. हाँ तुम एकदम सही बोल रहे हो और ये काफ़ी सरप्राइजिंग भी है कि तुमको कॉन्ट्रैक्ट एशियाटिक डिजीज़ के ही कॉन्टैक्ट में आए हो तुम इस लंदन जैसे शहर में, और ये वही डिजीज़ है जिसकी मैंने काफ़ी स्टडी की है। Very smart of you to notice that. तुम बहुत स्मार्ट हो मिस्टर होम्स कि तुम ये नोटिस कर पाए कि तुम्हें वही बीमारी हुई है। But rather uncharitable to suggest that it was cause and effect. पर फिर भी मैं तुमको बताना चाहता हूँ जो तुमने किया है ये उसी का नतीजा है। I knew that you did it. हाँ मैं जानता हूँ ये आप ही ने किया है। Oh you did, did you? Well you couldn't prove it anyhow. हाँ मैंने किया है ये, पर तुम इस चीज़ को कभी प्रूव नहीं कर सकते।
I heard the res I heard the rasping laboured breathing of sick man. उसी वक्त ही मुझे एक थकी हुई लंबी सांस लेते हुए बीमार आदमी की साँसें आई। Give me the water, he gasped. उसने बोला मुझे पानी पीने को दो। You are precious near your end my friend. हाँ तुम बहुत कीमती हो मेरे friend. But I don't want you to go till I have had a word with you. मैं पर नहीं चाहता कि तुम जल्दी से मर जाओ जब तक कि मैं तुम्हें अपनी बात ना बता दूँ। That's why I give you water. इसीलिए मैं तुमको पानी पीने के लिए दे रहा हूँ। I would like you to know before you die. Listen now. मैं चाहता हूँ तुम हर बात जानो मरने के पहले। Do you remember a box an ivory box? याद है तुमको एक box, ivory box? It came on Wednesday by post. इस वेनसडे को तुम्हारे पास आया था। You opened it, do you remember? तुमने उसे खोला था, क्या तुमको ये बात याद है? Yes yes, I opened it. There was a sharp spring inside it, some joke. हाँ हाँ मैंने उसे खोला था पर उसके अंदर कुछ स्प्रिंग था, शायद किसी ने मेरे से मजाक किया था। It was no joke, I sent it. It was no joke, I sent it. ये कोई जोक नहीं था, मैंने ये तुम्हें भेजा था। If you had left me alone I would not have hurt you. अगर तुमने उस दिन मुझे अकेला छोड़ दिया रहता तो मैंने तुम्हें कुछ तकलीफ नहीं पहुंचाई रहती। Holmes gasped, I remember this box on the table. हाँ मुझे याद है, यही बॉक्स ना जो टेबल पे है। The spring in it drew blood. जो स्प्रिंग था उसकी वजह से मेरा ब्लड निकल आया था। And it may as well leave the room in my pocket. और हाँ, it may as well, हाँ हो सकता है निकला हो ब्लड। और अब तो सब कुछ मेरे हाथ में है, पूरी situation. There goes your last shred of evidence. अब ये जो बॉक्स था, ये आखिरी सबूत था, ये भी चला गया, ये भी मैं ले ले रहा हूँ। You can die with the knowledge that I killed you. मैं तुमको ये बताने आया हूँ कि तुम जो मर रहे हो वो मेरी वजह से, मैंने मैंने तुम्हें मारा है। Holmes' voice had sunk to an almost inaudible whisper. Holmes की आवाज़ एकदम सुनना सुनने लायक पोजीशन में नहीं थी, एकदम आवाज़ बिल्कुल आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी, वो धीरे धीरे बोल रहा था। What is that? Said Culverton Smith. Turn up the gas. Anything else? What is that? क्या है ये? मिस्टर कल्वर्टन स्मिथ ने बोला और गैस आगे बढ़ाई, रोशनी बढ़ाई और कुछ लाइट अ कैंडल और मोमबत्ती जलाई दी। I nearly called you called out in my joy and excitement. और उसने बहुत खुशी में बोला खड़े होके। Holmes was speaking in his natural voice. अब होम्स अपनी नॉर्मल वॉइस वॉइस में बात कर रहा था, उनकी आवाज़ एकदम ठीक हो चुकी थी। There was a long pause, एकदम शांति हो गई। And I felt the Culverton Smith was standing in silent amazement looking down at my companion. शायद उस वक्त इस तरीके से खड़ा होम्स को देखकर मिस्टर होम्स खड़े हो गए थे, लाइट बढ़ा दी थी, आराम से बात कर रहे थे, आवाज़ एकदम नेचुरल थी।
ऐसा देख के शायद कल्वर्टन स्मिथ जो हैं वो हैरान रह गए थे। What is the meaning of this? ये क्या है? I heard Culverton Smith say at last in a dry rasping tone. उस वक्त मिस्टर कल्वर्टन स्मिथ की आवाज़ एकदम अजीब हो गई थी, घबरा गए थे वो। The best way of successfully acting a part is to be it, said Holmes. सबसे अच्छे तरीके से अपने पार्ट को निभाना इसको बोलते हैं, ऐसा बोला मिस्टर होम्स ने। I give you my word that for three days I have tasted neither food nor drink until you are good enough to pour me out that glass of water. मैं अपनी एक्टिंग को सही प्रूव करने के लिए, अपने आप को बीमार दिखने के लिए तीन दिन से ना मैंने कुछ मुंह में फूड डाला है, ना ड्रिंक, ना मैंने खाया है, ना कुछ पिया है, सिर्फ वो जो थोड़ा सा पानी तुमने मुझे पीने के लिए दिया था। Do I do I hear the step of a friend? क्या तुमको मेरे कुछ फ्रेंड की आवाज़ आ रही है? The door opened and the Inspector Morton appeared. This is your man, said Holmes. उसी वक्त ही दरवाज़ा खुला और इंस्पेक्टर मॉर्टन अंदर आए और मिस्टर होम्स ने बोला, ये रहा तुम्हारा गुनहगार। I arrest you on the charge of the murder of Victor Savage. मैं आपको अरेस्ट करता हूँ विक्टर सेवेज के मर्डर के इल्ज़ाम में, इंस्पेक्टर मॉर्टन ने कल्वर्टन स्मिथ को बोला। यानी इसके पहले जो विक्टर की भी डेथ हुई थी, that is because of the same, वो जो बॉक्स भेजा था उस बॉक्स में वो डिजीज़ का कुछ सिम्टम्स थे जो कि, अ, होम्स को लग जाते तो शायद उनकी भी डेथ हो जाती। And you might add of the attempted murder of one Sherlock Holmes. आप अपने इल्ज़ामों में एक और इल्ज़ाम जोड़ सकते हो कि शेरलॉक होम्स के मर्डर की कोशिश करना। Remarked my friend with a chuckle. ये मिस्टर होम्स ने कहा मजाक करते हुए, मस्ती में। By the way, the prisoner has a small box in the right hand pocket of his coat with which may play its part in the trial. ये जो मेरे प्रिजनर हैं कल्वर्टन स्मिथ, उनके राइट हैंड के पॉकेट में एक बॉक्स है जो कि जिससे आपको पूरे सबूत मिल जाएंगे, ट्रायल में वो आपको मदद करेंगे। I am very careful with the strange things that come by anonymous post. Mister Holmes ने कहा, मैं उन सब चीज़ों के बारे में बहुत ध्यान रखता हूँ जो स्ट्रेंज गिफ्ट्स मेरे पास आती हैं और मैं जिन लोगों का नाम नहीं जानता। There was a click of the closing handcuff. एक उस, उसने एक, मैंने अपने हैंडकफ पहने हुए थे और उस पर क्लिक हुआ था, ये जैसे ही मैंने खोला। A nice trap, cried the high snarling voice. You can lie as you like, Holmes. My word is always as good as yours. एक बहुत बड़ा ट्रैप, बहुत बड़े तरीके से आपने इसको फंसाया है या उसको गुनाह कबूल करवाया है। Mister Holmes, you can lie, जैसा तुम चाहो वैसा तुम दिख सकते हो, वैसे तुम कर सकते हो।
My words is always as good as yours. Good heaven, cried Holmes. I had totally forgotten him. अरे मैं तो भूल ही गया, होम्स ने कहा। My dear Watson, I owe you a thousand apologies. Doctor Watson, मैं आपसे हज़ार माफ़ी मांगना चाहता हूँ। I need not introduce you to Mister Culverton Smith. मुझे ज़रूरत नहीं है कि कल्वर्टन स्मिथ से आपको इंट्रोड्यूस करवाऊँ, मिलवाऊँ। Since I understand that you met somewhat earlier in the evening, मैं जानता हूँ क्योंकि आप शाम को ही उनके पास से जाके आ चुके हो। But your appearance, Holmes asked, how did you do it? पर तुम्हारा दिखना, तुम तो एकदम बीमार दिख रहे थे, कैसे किया ये तुमने? Three days of absolute fast does not improve one's beauty. Watson, तीन दिन अगर किसी ने कुछ नहीं खाया है तो उसकी ब्यूटी वो कोई सुंदर नहीं दिखेगा। A little water will fix the rest. थोड़ा सा पानी लगा दिया। With Vaseline upon one's forehead, थोड़ा सा वैसलीन फोरहेड पे, चीक्स बोन्स को थोड़ा सा चमका दिया। And the crust of beeswax, थोड़ा सा बीस वैक्स वंस लिप्स पे लगाने से जो लुक है वो एकदम ऐसा प्रोड्यूस होता है कि जैसे कि वो अति बीमार है, मरने वाला है। He wiped his face, और मिस्टर होम्स ने अपना चेहरा पोंछा। You would have seen through it I had I allowed you to treat me. तुमने देखा होगा कि क्या मैंने तुमको अलाउ किया ट्रीट करने के लिए। When we finished at the police station, जब वो पुलिस स्टेशन गए, उनको कल्वर्टन स्मिथ को जेल में डाला गया, उनको प्रोसीजर हुआ। इसके बाद मिस्टर होम्स ने कहा, I think that something nutritious at Simpson's would not be put off place. हमको चल के कुछ ना कुछ न्यूट्रिशियस मिस्टर सिम्पसन की जगह से खाना चाहिए। This is a story written by Sir Arthur Conan Doyle. इसके अलावा अभी मैं इस स्टोरी की पूरी समरी एक बार बता देती हूँ कि मिस्टर होम्स जो हैं वो कल्वर्टन स्मिथ के बारे में सच जानते थे। कल्वर्टन स्मिथ ने अपने ही नेफ्यू विक्टर को आ, मार दिया था। किस तरीके से कि जैसे कि मिस्टर होम्स के साथ उसने ये चाल चली, और ये बात मिस्टर होम्स जानते थे, बीच में आए थे, ये जान जाएंगे, उनको कभी तकलीफ़ पहुंचा सकते हैं, ये सोच के कल्वर्टन स्मिथ जो है उन्हें भी मार देना चाहते थे। कल्वर्टन स्मिथ ने एक आइवरी बॉक्स मिस्टर होम्स के पास भेजा था, जिसको खोलते बराबर एक निडल आके उनको लगेगी, जिससे उनका खून बहेगा और उनको एक बीमारी हो जाएगी। इसी तरीके से शायद उन्होंने विक्टर का भी मारा था। तो कल्वर्टन स्मिथ वॉज एक्सपेक्टिंग कि कोई ना कोई मिस्टर होम्स की डेथ के बारे में, पर जब डॉक्टर वॉटसन उनके पास गए और उनको जाके बताया कि मिस्टर होम्स बीमार हैं, तो कल्वर्टन स्मिथ को अपनी चाल कामयाब होती हुई दिखाई दी और वो बहुत खुशी खुशी में होम्स के पास आए और डॉक्टर वॉटसन वहाँ नहीं थे, तो इसलिए उन्होंने अपने मन की पूरी बात उनको बोली। वेयर एज जो मिस्टर वॉटसन थे वो बहुत ही अच्छे सुलझे हुए सिंपल इंसान थे। अगर शायद वो उनको पहले ही सच बता देता तो वो इतना जेन्युइन एक्टिंग नहीं कर पाते और कल्वर्टन स्मिथ को नहीं ला पाते। इसलिए मिस्टर होम्स ने डॉक्टर वॉटसन से सब कुछ छुपाया।
और जो कल्वर्टन स्मिथ आए, उनको लगा कि मेरी चाल कामयाब हो गई है, वो मार सकते हैं उनको, मार चुके, मारने में कामयाब हुए हैं, तो उन्होंने अपनी सच बात सब बोल दी। वहीं पे इंस्पेक्टर मॉर्टन छुपे हुए थे, उन्होंने सब बात जान ली और कल्वर्टन स्मिथ को पकड़े गए। इस तरीके से एक डाइंग डिटेक्टिव, जो एक डिटेक्टिव मरने पे था, उसने भी एडवेंचर करके दिखाया। उसने मरने की एक्टिंग करते हुए एक क्रिमिनल को पकड़वाया। Simran Academy एक ऐप ला रही है for the study purpose that is available in the Google Play Store. आप गूगल प्ले स्टोर में जाके Simran Academy ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें से आपके बाकी जो भी चैप्टर्स की डिफ़िकल्टीज़ हैं और भी कुछ अगर आप चाहते हैं जिसको कि हम स्टडी के लिए और आपके कंफर्ट के लिए, आपके इसके स्ट्रेस को कम करने के लिए स्टडी के लाएँ, आप उसमें कमेंट कर सकते हैं, आप मुझे बता सकते हैं। And please download the Simran Academy app which is available in the Google Play Store.